हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. मैं हूं सना और आज मैं आपके साथ अरबी के पत्तों के पकोड़े की रेसिपी शेयर कर रही हूं। इसे बनाना बेहद आसान है, आप मेरे तरीके से बनाओगे तो बहुत आसानी से बना लोगे और ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, खाने में बहुत टेस्टी होते हैं। आप इसे चाय के साथ सर्व कर सकते हैं, आप इसे मूंगफली की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसे मूंगफली की चटनी के साथ सर्व किया है। मैं आपके साथ ये रेसिपी भी आगे शेयर करने वाली हूँ, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अरबी के पत्तों के पकोड़े। तो यहाँ पे देखिए, अरबी के पत्तों के पकोड़े बनाने के लिए सबसे पहले मैं एक बैटर बना रही हूँ जिसे हम अरबी के पत्तों पे लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा कप बेसन ले लिया है। बेसन में हम डालेंगे थोड़े से मसाले। तो मसालों में इसमें जाएगा नमक टेस्ट के हिसाब से आधा छोटी चम्मच, लाल मिर्च का पाउडर आधा छोटी चम्मच, या आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें, हल्दी पाउडर आधा छोटी चम्मच। तो आधा छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है। आधा छोटी चम्मच अमचूर पाउडर डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। इसके बाद इसमें जाएगा गरम मसाला पाउडर आधा छोटी चम्मच। इसके साथ ही आप इसमें भुने हुए जीरे का पाउडर भी डाल सकते हैं। आधा छोटी चम्मच हम इसमें डाल देंगे जीरा। जीरे का बहुत अच्छा टेस्ट इसमें आता है। आधा छोटी चम्मच अजवाइन आप इसमें डाल दीजिए क्रश करके। तो मैं यहाँ पे डालना भूल गई थी, तो मैंने बाद में इसमें डाला है। एक हरी मिर्च या दो हरी मिर्च बारीक काट करके, या फिर आप इसे क्रश करके डाल देंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आधा छोटी चम्मच लहसुन और अदरक की पेस्ट डाल रही हूँ। आप आधा अदरक और लहसुन को भी क्रश करके डाल सकते हैं। इसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम इसका एक गाढ़ा सा बैटर तैयार कर लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालिए, क्योंकि बेसन है, बेसन में एक साथ ज़्यादा पानी डालेंगे तो पतला हो जाएगा। तो बहुत थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक गाढ़ा सा मैंने बैटर तैयार कर लिया है। और अब इसे हम पत्तों पे इस तरीके से लगाएंगे। तो पत्ते को पहले उल्टी साइड से रख लेंगे, इस तरीके से पूरे पे अच्छे से बैटर लगा लेंगे। तो हाथों से ही हम इस बैटर को अच्छे से फैलाएंगे पत्ते पे, तभी ये अच्छे से फैल पाएगा। इसके बाद दूसरा पत्ता लेंगे और उल्टा करके इसके ऊपर रखेंगे। और यहाँ पे देखिए, अजवाइन में डालना भूल गई थी, तो मैंने अजवाइन इसमें आधा छोटी चम्मच के बराबर डाल लिया है। और अब इसको मिक्स करके फिर से मैं लगा रही हूँ पत्ते के ऊपर। तो एक और पत्ता हम उल्टा करके इसके ऊपर रखेंगे। इसी तरीके से हम पाँच छः पत्ते रख लेंगे उल्टे करके, और उस पर हम ये इस तरीके से लगाते जाएंगे बैटर, और इसको फिर रोल बना लेंगे हम। तो हमने यहाँ पे एक रोल बना लिया है इस तरीके से। और जहाँ से खुला हुआ आपको नज़र आ रहा हो वहाँ पे आप थोड़ा सा बैटर लगा के उसे चिपका दें। दूसरा भी हम इसी तरीके से बना लेंगे। तो एक पत्ता हम उल्टा रखेंगे और उल्टे पत्ते पे हम इस तरीके से ये बैटर लगा लेंगे। फिर हम दूसरा पत्ता भी रखेंगे और इसे पीछे की साइड से हम फोल्ड करते हुए लाएंगे और दूसरा रोल भी हमारा बन गया है। अब हम इसे स्टीम कर लेंगे। तो स्टीम करने के लिए मैंने एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में हम एक स्टैंड रखेंगे और इसके ऊपर मैं एक छलनी रख रही हूँ, जो आटा छानने वाली छलनी होती है वो वाली छलनी है, उसी में मैं इसे स्टीम कर रही हूँ। और थोड़ा सा तेल लगा देंगे जिससे ये चिपके ना।
और अब से ढक करके बारह पंद्रह मिनट के लिए आप स्टीम कर लीजिए। मीडियम फ्लेम पे स्टीम करेंगे। बारह से पंद्रह मिनट हो गए हैं, ये अच्छे से स्टीम हो गया है। इसे मैंने निकाल लिया है। निकाल करके इसको ठंडा कर लेंगे। बिल्कुल जब ठंडा हो जाएगा तब हम इसे कट करेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल ठंडा हो गया है। थोड़े मोटे मोटे पीसेस में कट कर रही हूँ यहाँ पे। ये देखिए इस तरीके से इसको काट लें आप। काटने के बाद फिर हम इसको फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के लिए ऑयल को मीडियम सा हॉट कर लें। मीडियम गर्म ऑयल में आप इसे डाल करके फ्राई करें मीडियम फ्लेम पे। और इसको आप देखिए पलट दें थोड़ी देर में। पलटने के बाद आप फिर इसको लो फ्लेम पे फ्राई होने दें मीडियम फ्लेम पे। ये अच्छे से कलर ले लेंगे और अच्छा सा ब्राउन कलर जब आ जाएगा तो आप इसे निकाल लीजिएगा। तो ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी से हमारे पकौड़े बन के रेडी हैं। मैंने मूंगफली की चटनी के साथ सर्व किया है। आप इसे हरे धनिया की चटनी के साथ या फिर आप चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thanks for watching this video.